Assalamu alaikum everyone welcome back to my channel उमेद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी आप लोगों की दौाओं से बिल्कुल चीक हूँ तो आज मैं आप लोगों को बताओं की परफेक्ट तरीके से चावल बॉयल कैसे होते हैं जो आज दे किसी ने नहीं बताया होगा और साथ ही चटपटी सी फ् बिसमिल्ला हरामाने रहीम तो यहां पर मैंने डेड़ किलो चिलके वाली मचली ली है इसको मैंने बॉश कर लिया इस तरह के पीसेस बाहर से कटे हुए थे अब इसे मैं मेरिनेट करने लगी हूँ एक टी स्पून हल्दी पॉडर शामिल कर लिया मैंने इसमें एक टी लाल मिर्च पॉडर अपने हिसाब से भी चाल सकते हैं एक टी स्पून नमक अब इसमें मैं शामिल करूंगी टू टी स्पून लेमन का जूस कॉडर टी स्पून गरम मसाला और अध्रक लसन का पेस्ट एक टेबल स्पून मैंने यह पे शामिल कर लिया है फ्रेश कड़ी पता टूटी स्पून कॉडर कप भरा धनिया हरा धनिया शामिल करके इसको मैं मिक्स कर लूँगी अच्छ से आप चाहें तो गलप्स लगा ले क्योंकि मैं अपनी अम्ली के घर पर आई हुई थी तो यहां पर मुझे गलफ्स नहीं मिले तो इसलिए मैंने इसी तरह से मेरिनीट कर लिया हाथ से अब शामिल करूंगी इसमें टू टी स्पून ओयल को हम बीच में डाल के तुबारा से मिक्स कर लेंगे अच्छ से मसाला जब लग जाए गा अच्छ से तो हम इसको मेरिनीट करने के लिए फ्रीज में रख देंगे आधे घंटे के लिए अब दूसरी जगा मैं चावल ले रही हूं चावल मैंने तीन कप लिये हैं आप याद रहे आपको कि अगर अपने तीन कप लिये हैं तो पानी इसमें कितना होना चाहिए तो भी मैं आपको तरीका बताऊंगी तो ये ज़रा वाश का तरीका आप देख लें किस तरह वाश करती हूँ पहले हम इसे अच्छे से नलके पानी से दो तीन दफ़ा वाश कर लेंगे इसी तरह हाथों मैं रख जाएंगे चाहँ को अच्छे से साफ कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी डिस्ट है कच्रा है, सब रिमूव हो जाएं वाश करने के बाद हम इसमें साफ पानी डालेंगे तीन कप के करीब मैंने इसमें डाला है ताकि ये डिप हो जाए अच्छे से और सौक भी हो जाए हम पंद्रा मिंट के लिए इससे सौक होने के लिए साइड पे रख देंगे और फिर यहाँ पर एक कप के करीब मैंने ओयल लिये है उसको मैंने गरम करके इसमें पीसे शामिल कर रही हूँ मचली के और फ्लेम को मिडियम लो करके दस मिंट के लिए छोड़ देंगे अब आपको अच्छे से याद होगा कि वहाँ मैंने तीन कप चावल लिये थे ही हम इसमें शामिल कर लेंगे अपने चावल, अच्छे से चावल भीज में डाल लेंगे अब इसमें मैं शामिल करूंगी 2 टी सपून के कृइब ममक और ट्रू टी स्पून औल ताके हमारे चावल न चिपके एक दुसरे को तो जैसे ही चावल पानी पी चुके तो अब बारी आती है इन्हें दम करने की तो दम हम करेंगे धकन के अपर कपड़ा लगा लेंगे और इससे 12-15 मिन्ट तक के लिए भीकुल लोग लेंगे पर छोड़ देंगे जब तक हमारी फिश एक साइट पक चुकी है अब हम इसकी साइट पलट देंगे और 12-15 मिन्ट के लिए दूसरी साइट पर रख देंगे देखें भई माशालला से फिश तो हमारी रेडी हो चुकी है फिश को हम आइस्दा आइस्दा से बाहर निकाल लेंगे ताकि ये तूटे भी नहीं मच्छे कभी कभार तूट जाती है पर इस तफ़ा काफी हद तक सेफ है तो हमारा मच्छी वाला तेल बचे का उसको हम एक बरतन में निकाल लेंगे या तो तेल थंडा करके निकालने या अगर गरम निकाल रहें तो प्लास्टिक के बरतन में निकालना यहां देखिए भई हमारी स्पाइसी सी रेसिपी तयार हो गई है खाने में बहुत ही मज़े की रेसिपी यह है आप ज़रूर ट्राइक कीजिएगा खाने वाले के मुझ से वह ना निकले तो फिर बताईएगा अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना नाम भूलिएका और अगर मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएका और पहला आइकन भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली न्यू रेसिपी आपते कसानी से पहुँचाए थैंक्स पूर वॉचिंग झाल तो